नमस्कार दोस्तों, Gurukul Academy में आपसे का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए lucent GK का पार्ट नंबर नाइन लेके आ गए हैं। फ्रेंड्स आपको पता है हमने आप लोगों के लिए lucent GK का निचोड़ करके 1000 प्रश्नों का संग्रह तैयार कर रखा है जो बार बार परीक्षा में पूछा जाता है। अगर आप लोग किसी भी एग्जाम्स किसी भी एग्जाम्स की तैयारी करें जहां पे GK एग्जाम में आते हैं, railway group D, NTPC, SSC CGL, CPO, MTS, CHSL, DRDO, MTS, Delhi police, state police, clerk, patwari, UP police, UP Lekhpal, Rajasthan police patwar, C TET, state, R TET, MP TET, UP TET या कोई फोर्स एग्जाम है जहां GK एग्जाम में आते हैं। फ्रेंड्स सभी एग्जाम्स के लिए ये कोशिश बहुत ही फायदेमंद रहने वाले हैं, बहुत ही यूजफुल रहने वाले हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और आपसे रिक्वेस्ट है प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर, ताकि जो भी आपके डाउट है साथ में ही क्लियर होते चले जाएं। और अंत में बताएं कितने क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए, कितने क्वेश्चन आपने सही किए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें और जो लोग पहली बार आए हैं जल्दी से आप लोग फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेंगे। और याद रखना एक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको पांच सेकंड का वक्त मिलेगा, उसके बाद हम आपको आंसर बता देंगे। और फ्रेंड्स याद रखना आप लोग डेली यहां पर पहुंचकर मॉक टेस्ट लगाया करें। मॉक टेस्ट से आपका जो स्कोर है एग्जाम में बहुत अच्छा होगा, बहुत फायदा मिलेगा आपको, ठीक है। आप आप लोग अपने एग्जाम की तैयारी को चेक कर सकते हैं, क्या आपको आता है क्या आपको नहीं आता, क्या सीखने की जरूरत है, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलिएगा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, भारत में अंतिम ब्रिटिश वायसराय, भारत का बिल्कुल भारत में अंतिम ब्रिटिश वायसराय जनरल कौन था? बताएंगे जल्दी से, भारत में होगा यहाँ पे तो बताएंगे कि भारत में अंतिम ब्रिटिश वायसराय जनरल कौन था? कौन था? लॉर्ड माउंटबेटन। सी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे लॉर्ड माउंटबेटन। देखिए नेक्स्ट, लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी को किसने प्रारंभ किया था? बताएंगे जल्दी से फटाफट, किसने प्रारंभ किया था लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी को? बिल्कुल किसने किया था? श्यामजी कृष्ण वर्मा ने किया था। तो सी रहेगा राइट आंसर श्यामजी कृष्ण वर्मा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, बिल्कुल वायु परिवहन उद्योग का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? सभी लोग जवाब देंगे जल्दी से, सभी का आंसर आना ही चाहिए। बहुत अच्छी तैयारी है आप लोग की, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है। बिल्कुल देखिएगा, वायु परिवहन उद्योग का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था, 1953 में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट है कि नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य कहाँ है? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आ जाएं, वो भी अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ा लें। बिल्कुल नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य कहाँ है? गुजरात में है। तो फ्रेंड्स ये रहेगा राइट आंसर गुजरात। अगला क्वेश्चन है, 2001 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक निरक्षरता वाला राज्य कौन सा है? 2001 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक निरक्षरता वाला राज्य है बिहार। ये रहेगा राइट आंसर बिहार, ठीक है। आगे देखिए चलेगा कि रामेश्वरम किस राज्य का हिस्सा है? सभी लोग जवाब देंगे, फटाफट बताएंगे रामेश्वरम किस राज्य का हिस्सा है? तमिलनाडु का। सी रहेगा राइट आंसर तमिलनाडु। नेक्स्ट, भारत में पंचवर्षीय योजना कहाँ से ग्रहण की है? भारत ने पंचवर्षीय योजना कहाँ से ग्रहण की है? कहाँ से की है ग्रहण? सोवियत संघ से ग्रहण की है। तो बी रहेगा राइट आंसर सोवियत संघ। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, बिल्कुल भारत में नई आर्थिक नीति कब लागू हुई? भारत में नई आर्थिक नीति कब लागू हुई? कब लागू हुई थी? जी हाँ बिल्कुल 1991 में लागू हुई थी। बी रहेगा राइट आंसर 1991। भारत में नई आर्थिक नीति कब लागू हुई थी? 1991 में लागू हुई थी। ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, ताप के केल्विन स्केल में जल का क्वथनांक कितना होता है? कितना होता है? तीन सौ तिहत्तर केल्विन होता है। ठीक है ना, ताप के केल्विन स्केल में जल का क्वथनांक होता है तीन सौ तिहत्तर केल्विन। सी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट, परमाणु भट्टी में कौन सा ईंधन प्रयुक्त होता है? सभी लोग बताएंगे जल्दी से, परमाणु भट्टी में कौन सा ईंधन प्रयुक्त होता है? कौन सा ईंधन? यूरेनियम प्रयुक्त होता है परमाणु भट्टी में। सी रहेगा राइट आंसर यहाँ पर यूरेनियम। ठीक है ना, यूरेनियम याद रखना आप लोग अच्छे से। देखिएगा नेक्स्ट, बिल्कुल यूरेनियम का परमाणु भार कितना होता है? <clears throat> सभी लोग जवाब देंगे जल्दी से बताएंगे आप लोग फ्रेंड्स की यूरेनियम का परमाणु भार कितना होता है? 238 होता है यूरेनियम का परमाणु भार। बी रहेगा राइट आंसर 238। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि साधारण नमक का केमिकल नेम क्या है? साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? सोडियम क्लोराइड है। जी फ्रेंड्स बी रहेगा राइट आंसर सोडियम क्लोराइड, याद रखना N A C L sodium chloride. ठीक है, देखिएगा नेक्स्ट, दक्षिण भारत का सबसे बड़ा नदी बेसिन कौन सा है? सब लोग जवाब देंगे जल्दी से। दक्षिण भारत का सबसे बड़ा नदी बेसिन कौन सा है? गोदावरी बेसिन है। तो बी रहेगा राइट आंसर गोदावरी बेसिन। आगे देखिए, भारत का सबसे बड़ा ज्वार नदमुख किस नदी के मुहाने पर स्थित है? बताएंगे जल्दी से। मोस्ट वीआईपी क्वेश्चन, सभी का आंसर आना ही चाहिए। बहुत अच्छी तैयारी बिल्कुल फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करने वालों का सभी का धन्यवाद जी। Very good very good very good. Bharat का सबसे बड़ा ज्वार नदमुख किस नदी के मुहाने पर स्थित है? बिल्कुल हुगली के मुहाने पर है। तो ये रहेगा राइट आंसर हुगली। देखिए नेक्स्ट, सिडनी किस नदी के किनारे स्थित है? सभी लोग जवाब देंगे जल्दी से। सिडनी किस नदी के किनारे स्थित है? डार्लिंग नदी के किनारे पर है सिडनी। सी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे डार्लिंग। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांस का सम्राट कब बना? नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांस का सम्राट कब बना? कब बना? 1804 में। तो सी रहेगा राइट आंसर 1804। अगला क्वेश्चन देखिए चलेगा, नेपोलियन बोनापार्ट की मृत्यु कब हुई थी? सभी लोग जवाब देंगे जल्दी से बताएंगे आप लोग, नेपोलियन बोनापार्ट की मृत्यु कब हुई थी? कब हुई थी फ्रेंड्स? 1821 में हुई थी। कब हुई थी? 1821 में। ठीक है, तो डी रहेगा राइट आंसर 1821। आगे देखिए, माप तोल की दशमलव प्रणाली विश्व के किस देश की देन है? माप तोल की दशमलव प्रणाली किस देश की देन है? किसकी देन है? फ्रांस की देन है माप तोल की दशमलव प्रणाली। तो बी रहेगा राइट आंसर फ्रांस। नेक्स्ट है, दांडी यात्रा कब की गई थी? दांडी यात्रा कब की गई थी फ्रेंड्स? जी हाँ, 1930 में की गई थी दांडी यात्रा। डी रहेगा राइट आंसर 1930, 1930। आगे देखिए, लाल, बाल और पाल त्रिगुट का कौन व्यक्ति भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष हुआ था? कौन हुआ था? लाला लाजपत राय। ये होगा राइट आंसर यहाँ पर लाला लाजपत राय, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, बिल्कुल विश्व मौसम संगठन का मुख्यालय कहाँ है? सभी लोग जवाब देंगे जल्दी से, विश्व मौसम संगठन का मुख्यालय कहाँ है? कहाँ है? जेनेवा में है। तो ये रहेगा राइट आंसर जेनेवा, ठीक है ना। देखिएगा नेक्स्ट, बिल्कुल देखिए, एशिया में मछली का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राष्ट्र कौन सा है? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आ जाएं, वो भी अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ाएं। सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे। बिल्कुल एशिया में मछली का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राष्ट्र है चीन, तो बी हो जाएगा राइट आंसर चीन, याद रखना आप लोग। देखिए नेक्स्ट है, ब्रुनेई किस महाद्वीप में स्थित है? बताएंगे जल्दी से। ब्रुनेई किस महाद्वीप में स्थित है? किस महाद्वीप में है ब्रुनेई? एशिया महाद्वीप में है। डी रहेगा राइट आंसर एशिया महाद्वीप, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, वान किस देश की मुद्रा है? जी फ्रेंड्स सभी लोग जवाब देंगे जल्दी से, वान किस देश की मुद्रा है? सभी लोग जवाब देंगे फटाफट जी। वान किस देश की मुद्रा है? उत्तरी कोरिया की है। ए रहेगा राइट आंसर उत्तरी कोरिया। जी फ्रेंड्स वान किस देश की मुद्रा है? उत्तरी कोरिया की है। ए रहेगा राइट आंसर उत्तरी कोरिया, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, एशिया का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? एशिया का सबसे बड़ा नगर कौन सा है बताएंगे जल्दी से आप लोग। बहुत ही फ्रेंड्स अच्छी तैयारी है। एशिया का सबसे बड़ा नगर कौन है? टोक्यो है। डी होगा राइट आंसर टोक्यो, याद रखना। एशिया का सबसे बड़ा नगर कौन है? टोक्यो है। डी रहेगा फ्रेंड्स राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स की योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है, तो बी रहेगा राइट आंसर प्रधानमंत्री। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स कि भारत में आर्थिक नियोजन कब प्रारंभ हुआ? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आ जाएं, वो भी तैयारी कर ले अपने एग्जाम की। तो देखिए यहाँ देखिए भारत में आर्थिक नियोजन कब प्रारंभ हुआ था? एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन में, एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन में, तो सी रहेगा राइट आंसर एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन, ठीक है। आगे चलेगा फ्रेंड्स, देखिए किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य आत्मनिर्भरता था? किस योजना का था बताएंगे जल्दी से। मुख्य उद्देश्य आत्मनिर्भरता किसका था? चतुर्थ पंचवर्षीय योजना का, तो डी रहेगा राइट आंसर चतुर्थ पंचवर्षीय योजना। नेक्स्ट है देखिए, संरचनात्मक बेरोजगारी का कारण क्या है? संरचनात्मक बेरोजगारी का कारण क्या है? क्या कारण है? अपर्याप्त उत्पादन क्षमता है। क्या है? अपर्याप्त उत्पादन क्षमता, तो डी रहेगा राइट आंसर, अपर्याप्त उत्पादन क्षमता है संरचनात्मक बेरोजगारी का कारण, ठीक है ना फ्रेंड्स। बिल्कुल आप लोग अच्छे से याद रखना। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए चलेगा फ्रेंड्स कि भारत में करेंसी नोट कौन जारी करता है? बताएंगे फटाफट जल्दी से आप लोग, भारत में करेंसी नोट कौन जारी करता है? सभी का आंसर आना ही चाहिए, बहुत अच्छी तैयारी है, सभी लोग जवाब देंगे जल्दी से। बिल्कुल देखिएगा फ्रेंड्स, यहां दिया है कि भारत में करेंसी नोट कौन जारी करता है? रिजर्व बैंक करता है। भारत में करेंसी नोट जारी, डी रहेगा राइट आंसर, रिजर्व बैंक, याद रखना आप लोग, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व कहां पर होता है? बताएंगे जल्दी से आप लोग, बहुत अच्छी तैयारी है। पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व कहां पर होता है? शोभमंडल में होता है। तो ए रहेगा राइट आंसर शोभमंडल, ठीक है, ए रहेगा राइट आंसर शोभमंडल, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, भारत में पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेवारी किसकी है? भारत में पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेवारी किसकी है? योजना आयोग की है। तो ए रहेगा राइट आंसर योजना आयोग। बिल्कुल फ्रेंड्स अच्छे से याद रखना, भारत में पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेवारी किसकी है? योजना आयोग की। तो ए रहेगा राइट आंसर योजना आयोग, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, लोकसभा एवं राज्यसभा की संयुक्त बैठक कब होती है? सभी लोग जवाब देंगे जल्दी से। लोकसभा एवं राज्यसभा की संयुक्त बैठक कब होती है? लोकसभा एवं राज्यसभा में मतभेद होने पर, ठीक है, तो बी रहेगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए चलिए क्या है। बिल्कुल फ्रेंड्स, अब तक कितनी बार संयुक्त अधिवेशन बुलाई गई है? अब तक कितनी बार संयुक्त अधिवेशन बुलाई गई? कितनी बार बुलाई गई है? तीन बार बुलाई गई है अब तक संयुक्त अधिवेशन। तो फ्रेंड्स ये रहेगा राइट आंसर तीन बार। नेक्स्ट है, किस अधिनियम में पहली बार भारत के लिए संरचना प्रस्तुत की गई? किस अधिनियम में? कौन सा अधिनियम? 1935 का अधिनियम। सी रहेगा राइट आंसर 1935 का अधिनियम, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, बिल्कुल सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में दिल्ली चलो का नारा कब दिया था? जी फ्रेंड्स सभी लोग जवाब देंगे जल्दी से। सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में दिल्ली चलो का नारा कब दिया था? 1943 में, 1943 में दिया था फ्रेंड्स। बी रहेगा राइट आंसर 1943। देखिए आगे चलिए, अस्पृश्यता अपराध अधिनियम कब पारित हुआ? बताएंगे जल्दी से फ्रेंड्स आप लोग, अस्पृश्यता अपराध अधिनियम कब पारित हुआ? 1955 में हुआ था। तो सी रहेगा राइट आंसर 1955, 1955। नेक्स्ट, आधुनिक भारत का प्रथम राष्ट्रीय कवि किसको माना जाता है? बताएंगे फटाफट किसको माना जाता है। बिल्कुल फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करने वालों का सभी का धन्यवाद जी। सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे। आधुनिक भारत का प्रथम राष्ट्रीय कवि किसको माना जाता है? डेरोजियो को माना जाता है। ए रहेगा राइट आंसर डेरोजियो, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, संविधान का अनुच्छेद 312 का संबंध किससे है? बताएंगे जल्दी से। संविधान का अनुच्छेद 312 का संबंध किससे है? अखिल भारतीय सेवाओं से है। तो ये रहेगा राइट आंसर अखिल भारतीय सेवाओं से। नेक्स्ट देखिए चलेगा, वित्त आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? बताएंगे फ्रेंड्स जल्दी से आप लोग, वित्त आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। तो बी रहेगा राइट आंसर राष्ट्रपति, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट, बिल्कुल भारतीय सड़क प्रणाली का विश्व में कौन सा स्थान है? भारतीय सड़क प्रणाली का विश्व में कौन सा स्थान है? कौन सा स्थान है? दूसरा स्थान है। तो ये रहेगा राइट आंसर दूसरा। अच्छे से फ्रेंड्स आप लोग याद रखना कि भारतीय सड़क प्रणाली का विश्व में कौन सा स्थान है? दूसरा स्थान है। ए हो जाएगा राइट आंसर दूसरा स्थान, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट, बिल्कुल विश्व के किस देश में प्रथम रेल मार्ग का निर्माण हुआ? विश्व के किस देश में प्रथम रेल मार्ग का निर्माण हुआ? किस देश में हुआ? ब्रिटेन में हुआ। किस में हुआ? ब्रिटेन में। तो ए होगा राइट आंसर ब्रिटेन। अच्छे से आप याद रखना। बिल्कुल फ्रेंड्स, विश्व में, विश्व के किस देश में प्रथम रेल मार्ग का निर्माण हुआ? कहाँ? ब्रिटेन में, याद रखना आप लोग। नेक्स्ट है, अमीर खुसरो का वास्तविक नाम क्या था? अमीर खुसरो का वास्तविक नाम क्या था? क्या था? मोहम्मद हसन था। अमीर खुसरो का वास्तविक नाम सी रहेगा राइट आंसर मोहम्मद हसन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में पुनर्जागरण का जनक किसको कहा जाता है? बताएंगे जल्दी से, भारत में पुनर्जागरण का जनक किसको कहा जाता है जी? किसको कहा जाता है? जी हाँ बिल्कुल फ्रेंड्स, राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। सी रहेगा राइट आंसर राजा राम मोहन राय, ठीक है ना। बिल्कुल फ्रेंड्स अच्छे से याद रखना आप लोग, सी रहेगा राइट आंसर राजा राम मोहन राय, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, बिल्कुल आजाद हिंद फौज का प्रथम सेनापति कौन था? जी फ्रेंड्स लोग जवाब देंगे जल्दी से, आजाद हिंद फौज का प्रथम सेनापति कौन था? कौन था? जी हाँ मोहन सिंह। तो ए रहेगा राइट आंसर मोहन सिंह, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, किस नेता ने सर्वप्रथम पाकिस्तान की परिकल्पना प्रस्तुत की थी? किस नेता ने सर्वप्रथम पाकिस्तान की परिकल्पना प्रस्तुत की? किसने की बताएंगे जल्दी से आप लोग। बहुत अच्छी तैयारी है फ्रेंड्स, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है, सभी लोग जवाब देंगे फटाफट जी। Very good friends, very good. अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आ जाएं, वो भी अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ा ले। बिल्कुल, किस नेता ने सर्वप्रथम पाकिस्तान की परिकल्पना प्रस्तुत की थी? किसने की थी? रहमत अली चौधरी ने की थी। जी फ्रेंड्स डी रहेगा राइट आंसर रहमत अली चौधरी, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, वियतनाम की राजधानी कौन सी है? वियतनाम की राजधानी कौन सी है बताएंगे जल्दी से। बहुत अच्छी तैयारी बिल्कुल। वियतनाम की राजधानी कौन सी है? हनोई है वियतनाम की राजधानी, ए रहेगा राइट आंसर हनोई। देखिए नेक्स्ट, एक डिग्री देशांतर की विषुवत रेखा पर दूरी कितनी है बताएंगे लगभग। एक डिग्री देशांतर की विषुवत रेखा पर दूरी लगभग कितनी है? एक सौ ग्यारह दशमलव तीन दो किलोमीटर है। जी फ्रेंड्स सी रहेगा right answer triple one point three two kilometre, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, पृथ्वी के दोनों ओर कौन सा ग्रह है? पृथ्वी के दोनों ओर कौन सा ग्रह है? कौन सा? बिल्कुल मंगल और शुक्र है। तो डी रहेगा राइट आंसर मंगल और शुक्र, याद रखना, ठीक है। आगे देखिए, तारे का रंग सूचक है, किसका सूचक है तारे का रंग? तारे का रंग सूचक है उसके ताप का, किसके? उसके ताप का। तो डी हो जाएगा राइट आंसर उसके ताप का, ठीक है। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए यहाँ दिया है कि इनमें से कौन प्राकृतिक तत्व नहीं है, बताएंगे फटाफट जल्दी से। बहुत अच्छी तैयारी है फ्रेंड्स, कि इनमें से कौन प्राकृतिक तत्व नहीं है, कौन नहीं है? नेपच्यूनियम नहीं है, तो डी रहेगा राइट आंसर नेपच्यूनियम। बिल्कुल फ्रेंड्स, इनमें से कौन प्राकृतिक तत्व नहीं है? नेपच्यूनियम नहीं है, डी हो जाएगा राइट आंसर नेपच्यूनियम, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट है प्लास्टिक है, क्या है प्लास्टिक बताएंगे जल्दी से आप लोग। बहुत अच्छी तैयारी है फ्रेंड्स आप लोग की, बहुत अच्छे रिस्पॉन्स है। वीडियो को लाइक करने वालों का सभी का धन्यवाद जी। प्लास्टिक क्या है? प्लास्टिक है बहुलक, बी रहेगा राइट आंसर बहुलक, अच्छे से आप याद रखना। देखिएगा नेक्स्ट, बिल्कुल देखिएगा पॉलीथीन प्राप्त होता है, किससे प्राप्त होता है जी बताएंगे जल्दी से आप लोग। पॉलीथीन सब लोग जवाब देंगे जल्दी से, बहुत अच्छी तैयारी है आपकी, बहुत अच्छे रिस्पॉन्स है। बिल्कुल देखिए यहाँ दिया इन्होंने पॉलीथीन प्राप्त होता है, किससे प्राप्त होता है पॉलीथीन? जी बिल्कुल एथिलीन के बहुलीकरण से प्राप्त होता है, सी रहेगा राइट आंसर एथिलीन के बहुलीकरण से। अगला क्वेश्चन है माइटोकॉन्ड्रिया का संबंध किससे है? सभी लोग फ्रेंड्स जवाब देंगे जल्दी से, माइटोकॉन्ड्रिया का संबंध किससे है? श्वसन से है। माइटोकॉन्ड्रिया का संबंध सी होगा राइट आंसर श्वसन से, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट, बिल्कुल प्रकाश संश्लेषण होता है, किसमें होता है प्रकाश संश्लेषण बताएंगे जल्दी से आप लोग। बहुत ही फ्रेंड्स अच्छी तैयारी है, बहुत अच्छे रिस्पॉन्स है। प्रकाश संश्लेषण होता है हरित लवक में, सी रहेगा राइट आंसर हरित लवक में, याद रखना आप लोग। देखिएगा आगे चलिए, भारत में भेड़ की सबसे उत्तम नस्ल कौन सी है? भारत में भेड़ की सबसे उत्तम नस्ल कौन सी है? नेल्लोर है, तो बी रहेगा राइट आंसर नेल्लोर, याद रखना। देखिए नेक्स्ट, छापा खाना का आविष्कार किस कब हुआ था जी, कहाँ हुआ था छापा खाना? बिल्कुल फ्रेंड्स प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार कहाँ हुआ बताएंगे फटाफट। सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? कहाँ हुआ था? जर्मनी में हुआ था। बिल्कुल फ्रेंड्स बी रहेगा राइट आंसर जर्मनी में, ठीक है। छापा खाना का आविष्कार, आविष्कार पूछा जर्मनी में हुआ था, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, बिल्कुल रोम की सभ्यता में किस भाषा का इस्तेमाल होता था? रोम की सभ्यता में किस भाषा का इस्तेमाल होता था? किसका? लैटिन भाषा का, तो सी रहेगा राइट आंसर लैटिन भाषा, याद रखना आप लोग। देखिएगा नेक्स्ट, गांधी जी द्वारा, गांधी जी के द्वारा असहयोग आंदोलन स्थगित कर देने का कारण क्या था? जी फ्रेंड्स लोग जवाब देंगे जल्दी से, गांधी जी के द्वारा असहयोग आंदोलन स्थगित कर देने का कारण क्या था? चौरी चौरा कांड था। क्या था? चौरी चौरा कांड। ए रहेगा राइट आंसर चौरी चौरा कांड, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, बिल्कुल ब्लैक होल दुर्घटना कब घटित हुई थी? बताएंगे जल्दी से, ब्लैक होल दुर्घटना कब घटी थी? कब घटी थी? 1756 में घटी थी फ्रेंड्स, डी रहेगा राइट आंसर सेवनटीन, सेवनटीन फिफ्टी सिक्स। देखिए नेक्स्ट, सन्यासी विद्रोह कहाँ हुआ? बताएंगे जल्दी से आप लोग, सन्यासी विद्रोह कहाँ हुआ? बिल्कुल कहाँ हुआ था? छोटा नागपुर में हुआ था सन्यासी विद्रोह, याद रखना आप लोग, ए रहेगा राइट आंसर, अच्छे से आप याद रखना। सन्यासी विद्रोह कहाँ हुआ था? छोटा नागपुर में हुआ था, ए रहेगा राइट आंसर छोटा नागपुर, ठीक है ना। नेक्स्ट है हितोपदेश के लेखक कौन है? सभी लोग जवाब देंगे, जल्दी से बताएंगे आप लोग फ्रेंड्स के हितोपदेश के लेखक कौन है? कौन है? बिल्कुल नारायण पंडित हैं हितोपदेश के लेखक। सी रहेगा राइट आंसर नारायण पंडित। अगला क्वेश्चन है, विक्रम संवत कब शुरू हुआ? बताएंगे जल्दी से आप लोग, विक्रम संवत कब शुरू हुआ? कब शुरू हुआ था? सत्तावन ईस्वी पूर्व में हुआ था। सी रहेगा राइट आंसर सत्तावन ईस्वी पूर्व। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? बताएंगे जल्दी से फ्रेंड्स आप लोग, किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? किसके काल में की गई थी? औरंगजेब के शासनकाल में। डी रहेगा friends right answer Aurangzeb. Next question है, शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों की किलों की हस्तांतरित किया था? किलों को हस्तांतरित किया था कौन सी संधि के बाद? कौन सी संधि के बाद? पुरंदर की संधि के बाद शिवाजी ने किलों को हस्तांतरित किया था। तो फ्रेंड्स ये रहेगा राइट आंसर, ठीक है ना, याद रखना आप लोग। देखिएगा नेक्स्ट, संसद का अधिवेशन कौन बुलाता है? संसद का अधिवेशन कौन बुलाता है? कौन बुलाता है? राष्ट्रपति बुलाता है संसद का अधिवेशन। डी हो जाएगा राइट आंसर राष्ट्रपति, ठीक है ना फ्रेंड्स। देखिएगा नेक्स्ट, बिल्कुल किस एकमात्र उपराष्ट्रपति की मृत्यु पद पर आसीन रहते हुई? किसकी हुई थी? कृष्णकांत की। तो डी रहेगा राइट आंसर कृष्णकांत। देखिए नेक्स्ट है, निम्न में से कौन लोकसभा की कार्यवाहियों में भाग ले सकता है किंतु मतदान नहीं कर सकता? कौन बताएंगे फटाफट। बिल्कुल फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करने वालों का सभी का धन्यवाद जी। सभी का फ्रेंड्स आंसर आना ही चाहिए, बहुत अच्छी तैयारी है आपकी। बिल्कुल याद है कि यहाँ पे दिया कि इनमें से कौन लोकसभा की कार्यवाहियों में भाग ले सकता है किंतु मतदान नहीं कर सकता? कौन? अटॉर्नी जनरल। ये रहेगा राइट आंसर अटॉर्नी जनरल, याद रखना आप लोग। नेक्स्ट है, हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप कौन है? हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप है मेडागास्कर। ए हो जाएगा राइट आंसर मेडागास्कर। नेक्स्ट है, शंकुधारी वन कहाँ पाए जाते हैं? बताएंगे फ्रेंड जल्दी से आप लोग, शंकुधारी वन कहाँ पाए जाते हैं? कहाँ पर? शीत शीतोष्ण क्षेत्र में पाए जाते हैं। कहाँ? शीत शीतोष्ण क्षेत्र में शंकुधारी वन पाए जाते हैं। बी हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स क्या है, विश्व का सबसे बड़ा कोबाल्ट उत्पादक देश कौन सा है? बताएंगे जल्दी से, विश्व का सबसे बड़ा कोबाल्ट उत्पादक देश कौन सा है? जायरे है। सी रहेगा राइट आंसर जायरे, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, हरिहर और बुक्का ने किसके शासनकाल में विजयनगर की स्थापना की थी? किसके शासनकाल में की थी? मोहम्मद बिन तुगलक के काल में की थी। ए हो जाएगा राइट आंसर मोहम्मद बिन तुगलक। देखिएगा नेक्स्ट, बिल्कुल दिल्ली पर प्रथम अफगान राज्य की स्थापना का श्रेय किसको दिया जाता है? दिल्ली पर प्रथम अफगान राज्य की स्थापना का श्रेय किसको दिया जाता है? बहलोल लोदी को दिया जाता है। सी रहेगा राइट आंसर बहलोल लोदी। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, बिल्कुल गुरुमुखी लिपि का आरंभ किसने किया था? बताएंगे जल्दी से। बिल्कुल फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आ जाएं, वो भी अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ा लें। बिल्कुल गुरुमुखी लिपि का आरंभ किसने किया था? गुरु अंगद ने किया था। डी रहेगा राइट आंसर गुरु अंगद। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? जी फ्रेंड्स, लोग जवाब देंगे जल्दी से, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अनाईमुदी है, तो बी रहेगा राइट आंसर यहां पर अनाईमुदी, याद रखना। देखिए नेक्स्ट है, मकाऊ देश की मुद्रा क्या है? सब लोग जवाब देंगे फटाफट जी, क्या है? मकाऊ देश की मुद्रा पटाखा है, तो बी हो जाएगा राइट आंसर पटाखा, याद रखना आप लोग। नेक्स्ट है, स्वेज नहर किस देश में स्थित है? सब लोग जवाब देंगे फटाफट जी, बहुत अच्छी तैयारी है फ्रेंड्स आप लोग की, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है, सभी का आंसर आना ही चाहिए। बिल्कुल यहाँ दिया है कि स्वेज नहर किस देश में स्थित है, किस देश में? मिस्र में, तो सी रहेगा राइट आंसर मिस्र। ठीक है, नेक्स्ट, चाय के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? सभी का फ्रेंड्स आंसर आना ही चाहिए, बताएंगे जल्दी से आप लोग, चाय के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? लेटराइट मिट्टी है, तो बी रहेगा राइट आंसर यहां पर लेटराइट मिट्टी। नेक्स्ट देखिए चलेगा, किस चार्टर अधिनियम के तहत बंगाल के गवर्नर को भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा? किसके तहत? 1833 के अधिनियम के तहत, तो फ्रेंड्स ए रहेगा राइट आंसर। देखिए आगे चलिए, किस एक्ट के द्वारा द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त कर दिया गया? किस एक्ट के द्वारा द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त कर दिया गया? किसके द्वारा? 1935 के द्वारा, तो सी रहेगा राइट आंसर। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए चलिए क्या, बिल्कुल फ्रेंड्स देखिए, अरबों ने सिंध पर कब विजय प्राप्त की थी? बताएंगे जल्दी से फटाफट, कब विजय प्राप्त की थी अरबों ने सिंध पर? कब की थी प्राप्त? 712 ईस्वी में की थी। ए रहेगा राइट आंसर 712 ईस्वी। देखिए नेक्स्ट, शिवाजी के गुरु कौन थे? शिवाजी के गुरु कौन थे बताएंगे जल्दी से आप लोग। बहुत ही फ्रेंड्स अच्छी तैयारी है, बहुत अच्छे रिस्पॉन्स है, सभी लोग जवाब देंगे जल्दी से। शिवाजी के गुरु कौन थे फ्रेंड्स? कोंडदेव थे। कौन थे? कोंडदेव। सी रहेगा राइट आंसर कोंडदेव। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, भारत दुर्दशा के लेखक कौन है? भारत दुर्दशा के लेखक कौन बताएंगे जल्दी से। भारत दुर्दशा के लेखक हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। सी रहेगा फ्रेंड्स राइट आंसर कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र। ठीक है, देखिएगा नेक्स्ट, बिल्कुल अमेरिका प्रथम विश्व युद्ध में कब शामिल हुआ था? अमेरिका प्रथम विश्व युद्ध में कब शामिल हुआ बताएंगे फटाफट, कब शामिल हुआ था फ्रेंड्स? 6 अप्रैल 1917 को शामिल हुआ था, 6 अप्रैल 1917 को, तो ए हो जाएगा राइट आंसर। देखिएगा नेक्स्ट, बिल्कुल धुरी राष्ट्रों का नेतृत्व किसने किया? सभी लोग जवाब देंगे फ्रेंड्स जल्दी से, धुरी राष्ट्रों का नेतृत्व किसने किया? किसने किया था? जर्मनी ने किया था फ्रेंड्स। डी रहेगा राइट आंसर जर्मनी, याद रखना। नेक्स्ट देखिए चलेगा, बिल्कुल द्वितीय विश्व युद्ध में मित्र राष्ट्रों द्वारा पराजित होने वाला अंतिम देश कौन था? अंतिम देश कौन था बताएंगे जल्दी से। बहुत अच्छी तैयारी बिल्कुल फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करने वालों का सभी का धन्यवाद जी। फ्रेंड्स याद रखना अभी नौ बजे, अभी मॉर्निंग में ही नौ बजे फ्रेंड्स आपको मिलेगा जीके का स्पेशल मॉक टेस्ट और विज्ञान का स्पेशल मॉक टेस्ट मिलेगा आपको मॉर्निंग में ही साढ़े ग्यारह बजे। ये दो स्पेशल मॉक टेस्ट डेली आप लोग मॉक टेस्ट लगाया करें। मॉक टेस्ट के मॉक टेस्ट के साथ ही आप लोग अपने एग्जाम के स्कोर को अच्छा कर पाएंगे, ठीक है। बिल्कुल देखिए, द्वितीय विश्व युद्ध में मित्र राष्ट्रों द्वारा पराजित होने वाला अंतिम देश कौन था? जापान था। तो फ्रेंड्स बी रहेगा राइट आंसर जापान। नेक्स्ट है देखिए चलिए, अमेरिका ने 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर किस नाम का एटम बम गिराया था? किस नाम का? लिटिल बॉय के नाम, लिटिल बॉय के नाम का, ठीक है। तो बी रहेगा राइट आंसर लिटिल बॉय। अगला क्वेश्चन देखिए चलेगा, वायुमंडलीय दाब की इकाई क्या है? जी फ्रेंड्स बताएंगे जल्दी से आप लोग, वायुमंडलीय दाब की इकाई क्या है? बार है, बी रहेगा राइट आंसर बार। बिल्कुल फ्रेंड्स अच्छे से आप लोग याद रखना, वायुमंडलीय दाब की इकाई क्या है? बार है, बी रहेगा राइट आंसर बार, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, सेमांग किस देश की प्रमुख जनजाति है? जी फ्रेंड्स लोग जवाब देंगे जल्दी से, सेमांग किस देश की प्रमुख जनजाति है? किस देश की प्रमुख जनजाति है? किस देश की है? मलेशिया की है। ए रहेगा राइट आंसर मलेशिया। बिल्कुल फ्रेंड्स सेमांग किस देश की प्रमुख जनजाति है? मलेशिया की है। ए रहेगा राइट आंसर मलेशिया। आगे देखिए चलेगा, पोर्सलेन टावर कहाँ है? पोर्सलेन टावर कहाँ स्थित है? कहाँ है? नानकिंग में। कहाँ है? चीन में। ए रहेगा राइट आंसर नानकिंग, याद रखना आप लोग। नेक्स्ट देखिए चलेगा, हरित क्रांति का प्रारंभ किस पंचवर्षीय योजना से माना जाता है? किससे माना जाता है? तृतीय पंचवर्षीय योजना से माना जाता है। सी रहेगा राइट आंसर पे तृतीय, याद रखना आप लोग। देखिएगा नेक्स्ट, चलिया समिति का संबंध किससे है? जी फ्रेंड्स सभी लोग जवाब देंगे जल्दी से, चलिया समिति का संबंध किससे है? कर बंटवारे से। सी रहेगा राइट आंसर कर बंटवारे से, याद रखना, ठीक है ना। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक वाट घंटा किसके बराबर है? एक वाट घंटा किसके बराबर है बताएंगे जल्दी से। बिल्कुल फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करने वालों का सभी का धन्यवाद जी, बहुत अच्छी तैयारी फ्रेंड्स आपकी, बहुत अच्छे रिस्पॉन्स है, वेरी गुड वेरी गुड। बिल्कुल देखिएगा, एक वाट घंटा किसके बराबर है? छत्तीस सौ जूल के बराबर होता है एक वाट घंटा। बी रहेगा राइट आंसर छत्तीस सौ जूल। देखिएगा नेक्स्ट, बिल्कुल फ्रेंड्स विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन बदलता है? बताएंगे फटाफट, कौन बदलता है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में? कौन? विद्युत मोटर बदलता है। सी रहेगा राइट आंसर यहां पर विद्युत मोटर, याद रखना आप लोग। नेक्स्ट देखिएगा, प्रेशर कुकर के आविष्कारक कौन है?
प्रेशर कुकर के आविष्कारक कौन है? कौन है? डेनिस पेपिन। डेनिस पेपिन है, ये रहेगा राइट आंसर यहाँ पर डेनिस पेपिन, याद रखना, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, बिल्कुल देखिएगा फ्रेंड्स कि जॉन गुटेनबर्ग ने उनमें से किसके आविष्कारक हैं? जॉन गुटेनबर्ग ने उनमें से किसके आविष्कारक हैं? प्रिंटिंग प्रेस के आविष्कारक हैं। डी रहेगा राइट आंसर प्रिंटिंग प्रेस, ठीक है। आगे देखिए चलेगा, किस अम्ल का प्रयोग सोना व चांदी के शुद्धिकरण में किया जाता है? किस अम्ल का प्रयोग सोना व चांदी के शुद्धिकरण में किया जाता है? किसका किया जाता है? नाइट्रिक अम्ल का किया जाता है। सी रहेगा राइट आंसर नाइट्रिक अम्ल। देखिए आगे चलेगा, सबसे अधिक घनत्व वाला या भारी तत्व कौन सा है? सबसे अधिक घनत्व वाला या भारी तत्व कौन सा है? ओस्मियम है। तो बी रहेगा राइट आंसर ओस्मियम, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट, हिपेरिन नामक प्रोटीन का निर्माण किसके द्वारा होता है? बताएंगे जल्दी से। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सब लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे ताकि फ्रेंड्स कुछ लोग और यहाँ आके तैयारी कर सकें, ठीक है ना। बिल्कुल, हिपेरिन नामक प्रोटीन का निर्माण किसके द्वारा होता है? यकृत के द्वारा होता है। ये रहेगा राइट आंसर यकृत। आगे देखिए चलेगा, विश्व में सर्वाधिक सीमाओं वाला देश कौन सा है? जी फ्रेंड्स लोग जवाब देंगे जल्दी से, विश्व में सर्वाधिक सीमाओं वाला देश कौन सा है? चीन है। बी रहेगा राइट आंसर चीन। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे क्वेश्चन जो अभी कंप्लीट हो चुके हैं। अगली क्लास होगी फ्रेंड्स अभी नौ बजे जीके का स्पेशल मॉक टेस्ट, ठीक ना, और विज्ञान का स्पेशल मॉक टेस्ट होगा फ्रेंड्स, याद रखना आप लोग अच्छे से। विज्ञान का स्पेशल मॉक टेस्ट है साढ़े ग्यारह बजे, साढ़े ग्यारह बजे, ठीक है ना, स्पेशल मॉक टेस्ट है, तो आप लोग डेली आके मॉक टेस्ट लगाया करें। अगर पहली बार आई हैं तो जल्दी से आप लोग फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेंगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलेगा, फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।